नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि handpump का हैंडल ऊपर की तरफ क्यों फेंकता है, क्या कारण है कि ऐसा होता है और क्या है उपाय। इस वीडियो में बारीकी से जानेंगे। अगर यह वीडियो आपके काम की है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। अगर आपके काम की नहीं है तो वीडियो देखना छोड़ सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों को शेयर कर दें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। handpump का हैंडल ऊपर की तरह तब फेंकता है जब पानी का स्तर handpump की क्षमता से नीचे हो जाता है, तब handpump का हैंडल ऊपर की तरफ फेंकता है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप कमेंट करके बताएं, क्या आपका भी handpump handel ऊपर की तरफ फेंकता है या नहीं। अधिकांश घरों में सामान्य handpump बिना सिलेंडर वाला होता है, जो कि कम ही गहराई से पानी उठा पाता है। handpump का हैंडल फेंकने की समस्या अधिकांश गर्मियों के समय में होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्मियों में पानी का स्तर handpump की क्षमता से नीचे हो जाता है या बोर में पानी कम हो जाता है, तब handpump handel फेंकता है। जैसे जैसे गर्मी पड़ती है जलस्तर नीचे की तरफ चला जाता है। क्षमता से बाहर होने पर handpump handel फेंकने लगता है और जैसे ही बरसात या आसपास नहर या किसी स्रोत से पानी इकट्ठा होता है तो पानी का स्तर ऊपर हो जाता है और हैंडल ऊपर की तरफ फेंकना बंद हो जाता है। बरसात के समय में कभी भी handpump handel ऊपर की तरफ नहीं फेंकता है क्योंकि जल का स्तर handpump के काफ़ी करीब हो जाता है। एक बात का ज़रूर ध्यान दें, जब handpump handel ऊपर की तरफ फेंकता हो तो काफ़ी सावधानी से handpump चलाएं। हैंडल छूटने से चोट लग सकती है। अगर handpump handel ऊपर की तरफ फेंकता है तो सिलेंडर वाला handpump लगाने की ज़रूरत है। सिलेंडर वाला handpump लगा लीजिए। सिलेंडर वाला handpump लगाने से पहले यह जांच लें जो आपके यहाँ बोर हुआ है पर्याप्त पानी है या नहीं। अगर पर्याप्त पानी है तभी सिलेंडर वाला handpump लगवाएं, अन्यथा जो handpump लगा है उसे ही रहने दें। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में बस इतना ही। अब अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।